पिछले कुछ समय से इंडियन विमन में गुस्सा और डिप्रेशन दोनों बढ़ा है अमेरिका की एक रिसर्च संस्था गाल वोइट पोल ने दुनिया भर की महिलाओं की मेंटल हेल्थ को लेकर एक सर्वे किया है इस सर्वे में सामने आया है कि बीते दशक से महिलाओं में लगतार टेंशन गुस्सा और चंता वढ़ रही है पिछले दस सालों में अमेरिका से लेकर एफरिका एशिया से यूरोप तक इन समस्याओं का ग्राफ तेजी से बदल रहा है महिलाओं पहले की तुलना में अब ज्यादा गुस्सा और तनाव में रहने लगी है पिछले दस सालों में लोगों की मानसिक हालत जानने के लिए उनकी भावनाओं को समझने के लिए गाल्प वोइड पूल ने 2012 से 2012 तक के डेर सो देशों के 12 लाख लोगों पर सर्वे किया इस सर्वे में उन्हें बताया कि 10 साल पहले 2012 में आदमी और औरतों दोनों में गुस्सा और तनाव का स्तर सेम था लेकिन दस साल से महिलाओं में गुसा और तनाव पुरुशों की तुलना में ज्यादा बढ़ा है। वो पहले की तुलना में अब ज्यादा गुसायल रहने लगी है। सर्वे में ये भी सामने आया है कि गुसा हो, डिप्रेशन हो, घबराहट हो या फिर उदासी हो जैसे नकारात्मक एहसासों को पुरुशों के मुकाबले महिलाओं ने ज्यादा महसूस किया है। आकड़ों पर गौर करें तो सामने आता है कि दुनिया भर में महिलाओं में आक्रोश का स्थर यानि गुस्से का स्थर पुरुशों के अपेक्षा 6 प्रतिशत ज्यादा है। इंग्लाइन के इंस्टिटूट और फिसकस स्टडीज के एक सर्वे में सामने आई है। भारत में 5,000 महिलाओं पर किये गए सर्वे में ये बात सामने आई है कि लॉकडाउन के समय घरेलु कामकाज के जिम्मेदारी पुरुशों के मकाबले महिलाओं ने ज्यादा उठाई महिलाओं को घर के साथ साथ ऑफिस का भी काम समालना पड़ता था। इसके लावा महिलाओं को समान ऑफिस वर्क के लिए पुरुशों के अपेक्षा कम वेतन मिलता है जिसकी वजह से उनमें चंता ज्यादा बढ़ती जा रही है यही वजह है कि और तो में आदमियों के दोस्ता देखने को मिला है